Mesh Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 25 अप्रैल 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 25 अप्रैल 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है त्रयोदशी, नक्षत्र है हस्त, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है रविवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के छियालीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के बावन मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आने वाले समय में दिन काल है तेरह घंटे छः मिनट तेरह सेकंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के तिरपन मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है पाँच बज के दस मिनट पीएम से छः बजे पीएम तक। राहु काल शुरू होता है पाँच बज के चौदह मिनट पीएम से छः बज के बावन मिनट पीएम तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में यदि आप कोई भी बातें मेरे से जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कामकाज, आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो किसी भी काम को शुरू करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके कारण आपके व्यापार के क्षेत्र में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि किसी छोटी मोटी बातों के कारण आपके जीवन साथी के साथ में आपका नोक झोंक होगा, आपका बहस होगा, लेकिन आने वाले समय में इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ज़्यादा जरूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके करियर की बात करें तो करियर के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में अपने करियर के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसी गलती करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको श्री दुर्गा कवच का पाठ करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय मां दुर्गे कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम।